नमस्कार बच्चों, कैसे हो? हाँ जी बच्चों, आपने कल ये आपने कविता को याद किया होगा, पढ़ा होगा। मुझे लग रहा है सब बच्चों ने याद कर लिया होगा इस कविता को, क्योंकि बहुत मज़ेदार कविता है, पढ़ने में भी मज़ा आ रहा था। तो चलिए आज फिर से हम अभ्यास करने से पहले इसको कविता को एक बारी पढ़ते हैं, मिलकर पढ़ेंगे। सब बच्चे मेरे पीछे पीछे उंगली रखें और बोलते जाएँगे। पाठ नंबर आठ, अगर पेड़ भी चलते होते। अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते। अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते। बाँध तने में उसके रस्सी, जहाँ कहीं भी ले जाते। बाँध तने में उसके रस्सी, जहाँ कहीं भी ले जाते। अगर कहीं पे धूप सताती, अगर कहीं पे धूप सताती, उसके नीचे झट सुस्ताते, उसके नीचे झट सुस्ताते। जहाँ कहीं भी वर्षा हो जाती, जहाँ कहीं भी वर्षा हो जाती, उसके नीचे हम छिप जाते, उसके नीचे हम छिप जाते। भूख सताती अगर अचानक, भूख सताती अगर अचानक, तोड़ मधुर फल उसके खाते, तोड़ मधुर फल उसके खाते। आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो, आती कीचड़ बाढ़ कहीं तो, ऊपर उसके झट चढ़ जाते, ऊपर उसके झट चढ़ जाते। अगर पेड़ भी चलते होते, अगर पेड़ भी चलते होते, कितने मज़े हमारे होते, कितने मज़े हमारे होते। तो इस प्रकार से बच्चों आपने ये कविता को पढ़ा, याद किया और इसका खूब मज़े लिए। तो इसके साथ साथ हम जो है अब जो है अभ्यास कार्य करेंगे। सब बच्चे अभ्यास कार्य निकालिए। पेज नंबर थर्टी फोर, अभ्यास। कविता में से ही हमने काम करना है। नीचे दी गई पंक्तियों को पूरा कीजिए। ये कविता की कविता की एक अधूरी पंक्ति है, इसको हमने पूरा करना है। और पूरा कैसे करना है, पीछे से देखकर भी कर सकते हो, आपको याद है तो तब भी आप लिख सकते हो। लेकिन लिखते समय आपने एक तो ध्यान रखना है सुलेख, कि सुलेख आपका साफ होना चाहिए और अक्षरों, अक्षर जो हैं आपके ठीक से बने होने चाहिए, दिखाई देने चाहिए, सुंदर सुंदर, अशुद्धि नहीं होनी चाहिए। तो चलिए प्रश्न नंबर एक करते हैं हम। नीचे दी गई पंक्तियों को पूरा कीजिए। पंक्तियाँ यानी कि लाइंस। क, उसके तने में रस्सी बांधकर, उसके तने में रस्सी बांधकर जहाँ कहीं भी ले जाते। क्या आएगा? जहाँ कहीं भी ले जाते। पूर्ण विराम लगा देंगे आप। नेक्स्ट, ख, धूप सताने पर डैश, धूप सताने पर उसके नीचे झट सुस्ताते। धूप सताने पर उसके नीचे झट सुस्ताते। देखो ये कविता की ये आगे की पंक्ति दी है ना, यहाँ पर ध्यान देंगे आप। धूप यहाँ पे लिखा हुआ है ना, कहाँ पे है? अगर कहीं पे धूप सताती, तो यहाँ पर ये ऐसे नहीं पंक्ति दी, यहाँ पर है धूप सताने पर। क्या दिया हुआ है? धूप सताने पर। तो उससे आगे हमने जो है उसके नीचे झट सुस्ताते, उसके नीचे झट सुस्ताते। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा? उसके नीचे झट सुस्ताते। तो यहाँ पर आपने ध्यान देना है इस चीज़ का भी। नेक्स्ट है वर्षा। ग, वर्षा होने पर क्या होता है? वर्षा होने पर उसके नीचे हम छिप जाते। वर्षा होने पर उसके नीचे हम छिप जाते। ठीक है, हमने याद किया था नहीं, ये कविता याद कर रखी है हमने, तो लिखने में हमें आसानी हो जाएगी कि जब वर्षा होने पर हम उसके नीचे आकर छिप जाते हैं। घ, भूख सताने पर, भूख सताने पर हम क्या करते हैं? तोड़ मधुर फल उसके खाते। ये जब भूख सताती है तो हम तोड़कर उसके फल खाने लगते हैं। भूख सताने पर तोड़ मधुर फल उसके खाते। तो बच्चों देखो, इस प्रकार से हमने जो है इन पंक्तियों को पूरा किया। यहाँ पर एक थोड़ा सा हिंट दिया हुआ है, उस हिंट से हमने आगे की पंक्ति को पूरा किया है। उस जैसे कि यहाँ पे उसके तने में रस्सी बांधकर, उसके तने में रस्सी बांधकर क्या करता है? जहाँ कहीं भी ले जाते, कहीं पे भी ले जा सकते हैं हम उसको। फिर धूप सताने पर हम झट उसके नीचे सुस्ताते हैं, उसके नीचे झट सुस्ताते। वर्षा होने पर क्या करते हैं हम? उसके नीचे हम छिप जाते, छिप जाते हैं हम। फिर घ, भूख सताने पर तोड़ मधुर फल उसके खाते, तोड़ के उसके मधुर मधुर मीठे मीठे फल जो है हम खाते हैं। तो इस प्रकार से हमने इन पंक्तियों को पूरा किया। आगे समझ सब बच्चों को कि एक थोड़ा सा हिंट आपको दिया है, लेकिन आगे की पंक्ति को आपने खुद जो है पूरा करना है। नेक्स्ट आता है प्रश्न नंबर दो, अगर पेड़ चलते होते तो क्या क्या हो सकता है? सही पर राइट का निशान लगाइए। अब जो है पेड़ अगर चलते होते तो क्या क्या हो सकता है, ये वाक्य दिए हुए हैं, हमने यहाँ पर सही और गलत का निशान लगाना। तो आपने ये जो है हमने कविता पढ़ी है ना, उसके हिसाब से ही आपने उत्तर देना है कि जो बात सही है उसके ऊपर सही का निशान लगाएँगे, जो गलत है उसके ऊपर क्रॉस का निशान निशान लगाएँगे। तो अब का देखिए, जंगल में सारे पेड़ गायब हो जाते हैं। नहीं होते हैं जंगल में पेड़ गायब? नहीं होते। जंगल से सारे पेड़ गायब हो जाते। चलते चलते क्या होता? यहाँ पे प्रश्न पढ़ लो, देखो अब जो हमने गलती कर जाते नहीं तो अभी। अगर पेड़ चलते होते तो क्या क्या होता? अगर पेड़ चलते होते तो क्या होता? पहला है जंगल में सारे पेड़ गायब हो जाते, बिल्कुल सही है। अगर सारे सारे चलने शुरू हो जाते तो जंगल जो है ख़त्म हो जाता, दूसरी जगह पे हो जाता। राइट, सही का निशान लगेगा यहाँ पर, ठीक है ना। नेक्स्ट है ख, चिड़िया अपना घोंसला ढूंढती रहती। हाँ जी, बिल्कुल सही कहा, क्योंकि चिड़िया अगर जंगल में अगर पेड़ चलते होते तो पता ही नहीं चलता चिड़िया का उनको अपना घोंसला कहाँ बनाया था, कौन किस पेड़ पे बनाया था। वो चिड़िया जो है वो अपने घोंसले को ढूंढती रहती। तो राइट, सही का निशान आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है ग, लोग फल वाले पेड़ अपने घर ले जाते। अब क्या है, बिल्कुल सही है। अगर जो लोग जो है क्या करते, जो फलों फलों वाले पेड़ है उनको खींच के अपने घर ले जाते, ले जाते ना। आप भी ऐसा करते, मैं भी ऐसा करती। अगर पेड़ चलते होते तो जहाँ मर्जी से जहाँ फल लगे हुए दिखाई दिए उस पेड़ को खींच के उसके साथ रस्सी बांधी और अपने घर को ले चलते। सही का निशान लगाएँगे यहाँ पर, ठीक है, सही। घ, पेड़ एक ही जगह पर रहते। अगर हम अगर पेड़ चलते होते तो एक ही जगह पे रहते, नहीं, उनकी जगह जो है हमेशा बदलती रहती, तो इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, गलत का निशान, ठीक है। नेक्स्ट आता है ना, हम पेड़ पर बैठकर सैर करते। बिल्कुल सही कि पेड़ों के ऊपर बैठ जाते और सैर करते, क्योंकि पेड़ तो चल रहे हैं तो हमें सैर करने का मौका मिल जाता, तो यहाँ पर क्या आएगा, सही का निशान आएगा। तो इस प्रकार बच्चों हमने ये सही और गलत का निशान लगाया हमने कि अगर पेड़ चलते होते तो क्या-क्या होता उसके बारे में जाना, और जो बात सही नहीं है उसके ऊपर हमने गलत का चिन्ह लगाया और जो सही है उन पर सही का निशान लगाया। तो इस प्रकार से हमने ये प्रश्न कर लिया। नेक्स्ट आता है बातचीत के लिए। बातचीत के लिए ये प्रश्न के आपने उत्तर नोटबुक में नहीं करना, हमने सिर्फ बात के लिए है ये, हम बात करेंगे, आपसे पूछेंगे और आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये बातचीत के लिए, इसलिए इसको आपने उतारना नहीं है नोटबुक में। पहला है प्रश्न, कविता में धूप से बचने के लिए पेड़ के नीचे सुस्ताने की बात कही गई है। आप धूप से बचने के लिए क्या-क्या करते हैं? क्या-क्या करते हैं आजकल? आप देखते हैं कि बड़ी तेज़ धूप हो रही है, मार्केट में जा रहे हैं तो आप क्या करते हो? एक तो छाँव छाँव में चलना शुरू कर देते हो, जहाँ पर धूप नहीं होती वहाँ पर चलना शुरू कर देते हो। दूसरी बात क्या होता है, क्या होते हैं कि आप धूप से बचने के लिए छाता ले लेते हो या फिर धूप से बचने के लिए गॉगल्स लगा देते हो, करते हो ना ऐसे? तो ये सब हम काम करते हैं, तो आप भी ऐसे ही करते होंगे। और चेहरे को ढकने के लिए आप जो है चुन्नी दुपट्टा ले लेते हैं, हम बड़े लोग तो दुपट्टा ले लेते हैं, छोटे बच्चे स्कार्फ लेते हैं जिसको बांध लेते हैं जिससे कि उनको सिर के ऊपर धूप ना लगे, है ना। इसी प्रकार से हमने बताना है कि आप धूप से बचने के लिए क्या क्या करते हैं। नेक्स्ट आता है, कविता में कवि को पेड़ पर चढ़ने, सैर करने में मज़ा आता है। आपको किन किन कामों को करने में मज़ा आता है? अब कविता में कवि, कवि तो बताया था ना आपको, कविता को लिखने वाला कवि होता है, है ना। और आपको पता है इस कविता के कवि कौन सा है, कौन है, याद है? लिखवाया था कटवा के, मैंने ठीक करवाया था आपको, श्री दिविक रमेश। कौन है? श्री दिविक रमेश जी ने ये कविता लिखी और उनको पेड़ पर चढ़ने का और सैर करने पर का बहुत मज़ा आता है। तो उन्होंने पूछा कि क्या आपको का, किन किन कामों को करने में मज़ा आता है? तो हमें बहुत सारे काम करने में मज़ा आता है। हमें पेड़ों के ऊपर खेलने में मज़ा आता है, है ना। पेड़ों के पत्ते तोड़ने में मज़ा आता है, पेड़ों के फल तोड़ने में मज़ा आता है, सैर करने में मज़ा आता है, है ना। और उसके बाद जो है हमें जो है क्या करना मज़ा आता है, छुपम छुपाई में पेड़ों के पीछे छुपना पसंद है। और भी बहुत सारे काम हैं जो आपको पसंद है, तो आप अपने अपनी पसंद के काम जो है बताएंगे, ठीक है। और जो है लिख अपनी मम्मा को बताएंगे, जो भी आपको पढ़ाता है उनको बताएंगे कि आपको क्या क्या करना पसंद है, क्या क्या करना नहीं पसंद है। नेक्स्ट आता है प्रश्न नंबर तीन, कविता में वर्षा होने पर, वर्षा होने यानी कि बरसात होने पर बच्चे पेड़ के नीचे छिप जाते हैं। अगर आपको और आपके साथियों को खेल खेल में छिपना हो तो कहाँ कहाँ छिप सकते हैं? कहते हैं ना कि हम छुपन छुपाई खेलते हैं, छुपन छुपाई खेलते हैं। कई बच्चे पेड़ के पीछे जाके छुप जाते हैं, कई उनके पत्तों में छिप जाते हैं, टहनियों के ऊपर चढ़ते हैं और छिप जाते हैं। कहते हैं कि अगर आपको अपने साथियों के साथ खेल खेल में कहीं छिपना पड़े तो कहाँ कहाँ छिपते हो आप? पेड़ों के पीछे तो छिपते हो, ये तो बता दिया हमने, लेकिन और कहाँ छिपते हो? गाड़ियाँ खड़ी हैं उसके पीछे जाके छिप जाते हो, ट्रक के पीछे जाके छिप जाते हो, है ना, ईंटें पड़ी हैं उसके पीछे जाके छिप जाते हो, और कहाँ छिपते हो? पौधों के पीछे जाके छिप जाते हो, झाड़ियों में छिप जाते हो, और बहुत सारी जगह है। बताइए आप मुझे कि कहाँ कहाँ आप छिपते हो, ये तो मैं बता रही हूँ आपको। आप भी मन में सोच रहे हो, आपके मन में भी ये बातें आई होंगी। और कहाँ छिपते हो? कई बार तो आप ऐसा करते हो कि आप किसी अलमीरा में छिप जाते हो, है ना? और घर में जो है कपड़े रखे होते हैं उनके बीच में जाके छिप जाते हो। अगर सर्दी का मौसम है, रजाइयाँ पड़ी होती है तो रजाइयों के पीछे जाके छिप जाते हो, रजाइयों में छिप जाते हो, है ना? ऐसा होता है ना? तो आप सबका जो है छिपने का अलग अलग स्थान है। कई बच्चे जो है बड़े शरारती होते हैं, किसी की गाड़ी खड़ी है उसमें छिप गए और वो गाड़ी वाला आया और उसके बाद जो है चला के ले जाएगा, आगे तक पहुँच जाते हो आप। डिक्की में भी छिप जाते हैं कई बच्चे तो, ठीक है ना? तो इस प्रकार से हमने ये जो बातचीत वाले प्रश्न थे, ये सिर्फ हमने एक दूसरे से बातचीत करके हमने ये प्रश्नों के उत्तर जाने और इसको हमने कॉपी में नहीं करना। अब इसके बाद थोड़ा सा आ जाता है ये कल्पना, नेक्स्ट पेज पर आता है आपकी कल्पना, आपका अनुमान, अनुमान कल्पना कि आप क्या सोचते हैं। कविता में पेड़ों के चलने की कल्पना की गई है कि अगर पेड़ चलते होते तो ऐसा हो जाता, पेड़ चलते तो ऐसा हो जाता, है ना? तो लेकिन आप अगर घरों में पहिए होते तो क्या होता, अपने मन से बताइए। अगर मान लो आपके घर के नीचे पहिए लग जाते हैं तो क्या करते आप? एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाते। जैसे आपकी ट्रांसफ़र होती है तो आपको घर बदलना पड़ता है, शिफ्ट करना पड़ता है, तो सामान उठाना ना पड़ता, मकान के नीचे पहिए लगा लेते और जो है उसको दूसरे शहर ले जाते। ऐसा होता है ना? और फिर आपको जगह जगह धक्के नहीं खाने पड़ते, जहाँ मन करता वहीं पर जो है आप डेरा लगा लेते, रात के समय कहीं पर भी अपने घर को खड़ा कर देते, है ना? और और क्या हो सकता है आपके मन की बात? और बताओ मुझे, जैसे अगर पेड़ चलते होते तो आप छुप जाते, इसी तरह से हम जो है जहाँ मर्जी दिल करता वहीं पे रोक लेते अपने घर को, बाज़ार में रोक लेते या फिर जो है सड़क पर रोक लेते, नदी के किनारे के पास रोक लेते, झरना आ रहा है वहाँ पर रोक लेते, वहाँ पे रख खड़ा कर देते, है ना? और उसके बाद हम जो है उसको मैदानी इलाकों में ले जाते, प्लेन में ले जाते, ठीक है? तो इस प्रकार से हमारे अगर घर जो है चलते होते तो हमें बड़े मज़ा आता, इधर उधर घूमते रहते हम अपने घर को लेके, है ना? आराम भी कर लेते और साथ में घर के द्वारा हम जो है इधर उधर ले जाकर अपने आनंद से उसको कहीं पे भी ले जा सकते थे और मज़े से रहते भी, ठीक है? तो आज जो है हम बच्चों हमने ये पेड़ों का हमने अभ्यास यहाँ तक किया, आपकी कल्पना तक। कल जो है हम इससे आगे करेंगे, तो कल तक के लिए आप जो है।